संघवी जी और जैन साहब, आप दोनों का बहुत बहुत धन्यवाद निवेश मंथन से बात करने के लिए। और हमें बड़ी खुशी है कि निवेश मंथन म्यूचुअल फंड सम्मान 2019 में केनरा रोबेको म्यूचुअल फंड को चार श्रेणियों में विजेता की स्थिति हासिल हुई है। पहले अगर हम मल्टी कैप श्रेणी की बात करें जिसमें आपके इक्विटी डाइवर्सिफाइड फंड को सम्मान मिला है, इस फंड के बारे में हम आपसे समझना चाहेंगे कि ये फंड किस तरह के निवेशकों के लिए बेहतर होगा।
ये फंड एसेंशियली थोड़े जो रिस्क एवर्स या नो कम रिस्क वाले इन्वेस्टर है जिनको फुल इक्विटी एक्सपोजर चाहिए लेकिन रिस्क एपेटाइट और अ, या बोलेंगे नो कि मार्केट में मोर पॉजिटिव जब directionally mid cap small cap के बदले लार्ज कैप में ज़्यादा वो पसंद रहना पसंद करेंगे। एसेंशियली ये जो फंड की मुख्य you know वैसे मल्टी कैप फंड है, लेकिन हम ऐसा you know invest ऐसा प्रोसेस से कर रहे हैं कि जहाँ पे लार्ज कैप टिपिकली 60-65% तो मिनिमम रहेगा।
सेंसेक्स चालीस हज़ार के आसपास है, वैल्यूएशन बाज़ार का लोग कह रहे हैं कि महंगा है, और दूसरी तरफ स्मॉल कैप कैटेगरी जो है कुछ मिड कैप में भी और ज़्यादातर स्मॉल कैप में वैल्यूएशन काफ़ी नीचे आ गए हैं, तो आपको थोड़ा लालच नहीं होता कि उधर अपना हिस्सा बढ़ा लें इस फंड में, मल्टी कैप में?
नहीं, वो लालच है, इसीलिए वो वो हिस्सा ना वो जो वो 95% लार्ज कैप से 60% लार्ज कैप का इसीलिए रखा है कि जहाँ पे अपॉर्चुनिटी दिखती है, लेकिन at the same time focus वो है कि इन्वेस्टर की जो बेसिक एक्सपेक्टेशन है, ये जो कैटेगरी के इन्वेस्टर है कि जिनको मोर ऑफ you know थोड़ा सेफ्टी वाला एंगल ज़्यादा पसंद है, लो रिस्क एपेटाइट वाले जो कस्टमर है, तो उनके लिए आइडिया है कि we will go, हम लोग भी मिड एंड स्मॉल कैप जहाँ पे अट्रैक्टिव स्टॉक्स लग रहे हैं वो लेंगे, लेकिन as a as a basket idea वो है कि कम total exposure mid and small cap में तीस चालीस के बीच में रखेंगे, ज़्यादा नहीं जाएंगे और बाकी लार्ज कैप के थ्रू ही प्रोसेस करेंगे।
जी, जो अगला फंड है large and mid cap category में, केनरा रोबेको इमर्जिंग इक्विटीज, इसने अपनी श्रेणी में सबसे पहला स्थान हासिल किया है हमारे इस म्यूचुअल फंड सम्मान की प्रक्रिया में। तो इस फंड के बारे में, जैसा कि इसके नाम से ही जाहिर है कि इसमें लार्ज कैप भी हैं और मिड कैप भी हैं, तो यहाँ तो नाम में ही मिड कैप शामिल है, तो आपको और ज़्यादा लालच आ रहा होगा।
हाँ ज़रूरी। अभी इमर्जिंग इक्विटी जो स्कीम है ये उसका भी लार्ज एंड मिड कैप आप मैंडेट देख लीजिए, या even even emerging equity as a name जो हमने दिया है स्कीम का, ब्रॉडली it means that यहाँ पे थोड़ी रिस्क एपेटाइट ज़्यादा है।
सेक्टर थीमेटिक फंड में हमने देखा कि आपका केनरा रोबेको कंज्यूमर ट्रेंड्स फंड जो है वो काफ़ी बेहतर प्रदर्शन करने में सफल रहा है और इसीलिए इस कैटेगरी में उसे हमने निवेश मंथन म्यूचुअल फंड सम्मान 2019 दिया है सेक्टर थीमेटिक फंड की श्रेणी में। तो यहाँ पर एक चिंता अभी ये है कि ठीक है, अभी तक का प्रदर्शन तो ठीक था इस कैटेगरी में, लेकिन इस सेक्टर के काफ़ी शेयर जो हैं वो काफ़ी ऊंचे वैल्यूएशन पर आ गए हैं, जिसके चलते सामान्य तौर पे जो शेयर बाज़ार के जानकार हैं वो इस सेक्टर से अब थोड़ा सा झिझक रहे हैं। लेकिन आप तो इस सेक्टर का ही फंड चला रहे हैं, तो आपके सामने तो ऑप्शन नहीं है कि आप इस सेक्टर से कम कर लें एक्सपोजर। ऐसे में आपकी रणनीति क्या होगी?
इसमें दो चीज़ें, एक तो है कि ये सेक्टर काफ़ी बड़ा है। यानी हम जब जब कंज्यूमर ट्रेंड सेक्टर देखते हैं तो हमारे जो फंड है बेसिकली हम लोग कंज्यूमर सेक्टर में जाते हैं, उसमें डिस्क्रिशनरी और स्टेपल भी आ जाते हैं, यानी ऑटोमोबाइल्स, मीडिया, अपने नॉर्मल एफएमसीजी जो बोल जो बोल रहे हैं, फाइनेंशियल सर्विस कंपनीज जहाँ पे रिटेल एक्सपोजर ज़्यादा है। तो वैसे investment mandate is not a problem. कभी कभार valuation might be slightly ahead of the time, लेकिन ये पूरे सेक्टर की सबसे बड़ी एडवांटेज क्या है कि इसमें जो जो कंपनीज है उसकी बैलेंस शीट काफ़ी सही सलामत है। मेजोरिटी कंपनीज में डेट नहीं रहती है। अगर आप फाइनेंशियल सर्विस हटा दो तो ऑलमोस्ट कोई भी कंज्यूमर ओरिएंटेड कंपनीज में डेट नहीं रहती है। कि कभी कभार वैल्यूएशन ओवर या अंडर हो जाती है तो वन लाइक्स टू चर्न, लेकिन अगर जब ये पाँच सात साल दस साल की जो नॉर्मल इन्वेस्टमेंट होराइजन हम देखते हैं तो perhaps consumer as a category सबसे you know attractive हो जाती है, क्योंकि वो पाँच साल दस साल की विजिबिलिटी और कोई सेक्टर में लगाने से अच्छा है कि हम कंज्यूमर में या फाइनेंशियल सर्विस में देखें तो शायद काफ़ी ज़्यादा है।
अब जो चौथी कैटेगरी है वो हाइब्रिड कैटेगरी है, बैलेंस एग्रेसिव हाइब्रिड फंड, और उसमें आपका केनरा रोबेको इक्विटी हाइब्रिड फंड जो है वो हमारी इस निवेश मंथन म्यूचुअल फंड सम्मान की प्रक्रिया में ऊपर आया है। इस फंड में आप दोनों मिलकर के चला रहे हैं, तो यहाँ पे चूँकि इक्विटी भी है, डेट भी है, आप इक्विटी देखते हैं, आप डेट देखते हैं, दोनों के बीच में थोड़ी खींचतान होती है, भाई इक्विटी में ज़्यादा रखना है, डेट में ज़्यादा रखना है।
गिवन होता है कि आप 25% तक, पैंसठ से पचहत्तर परसेंट तक इक्विटी रख सकते हैं और बाकी जो 25 से 35 परसेंट है वो डेट रहेगा। तो जनरल दस परसेंट का है वो खींचतान होती है, बट हमें ऐसा लगता है कि ये इक्विटी रिलेटेड फंड है ज़्यादा और इसमें जो 25-30 परसेंट का जो डेट है वो वो फंड को थोड़ा सा सहारा देने के लिए है कि आपको अगर मार्केट भी ख़राब हो तो आपको डेट साइड से आपको जो रिटर्न मिलेगा तो आपका रिटर्न कंपेयर टू अगर आप किसी इक्विटी फंड से देखें तो आपको रिटर्न थोड़ा बेहतर मिलेगा।
तो वो जो दस पर दस परसेंट का जो बैंड है उसमें थोड़ी खींचतान होगी ना।
तो इसलिए जो डेट पोर्टफोलियो है वो हमेशा इक्विटी को फॉलो करते हैं। तो इक्विटी वाले को पूरा हक है कि वो पचहत्तर तक जा सकता है और हमें फिर वो कम करना पड़ता है। <laughs>
जैसे आपने कहा कि डेट फंड, डेट वाला हिस्सा जो है इस फंड में वो सहारा देने के लिए है, लेकिन आजकल तो डेट में ही उल्टा हो रहा है कि वहाँ पे एक दिन में आधे ही एनएवी खत्म हो जाए,
तो ये जो क्रेडिट रिस्क है वो हमारा जो फंड हाउस है वो आ, हम शुरू से ही क्रेडिट रिस्क नहीं लेते हैं। तो स्पेशली इन this fund हमें पता है
यानी डेट के जिस हिस्से में समस्या अभी दिख रही है उस हिस्से से आप दूर हैं।
हम बहुत दूर हैं, तो हम शुरू से ही बोलते आ रहे हैं कि क्रेडिट रिस्क फंड में आपको थोड़ा रिटर्न ज़्यादा दे सकता है, बट जब आपको वो हिट करेगा तो आपके काफ़ी इम्पैक्ट आएगा एनएवी पे। तो वो देखते हुए हमने हमारा जो पॉलिसी है वो हम जनरली हाई क्रेडिट क्वालिटी जो बोलते हैं वो वाला पेपर लेते हैं, जो double A plus and double A triple A और गवर्नमेंट पेपर जो होते हैं वो लेते हैं। स्पेशली जो आपका अग्रेसिव इक्विटी हाइब्रिड है उसमें हमें पता है कि इक्विटी साइड पे रिस्क लिया जा रहा है, तो हम फिर डेट में इतना रिस्क क्यों लें।
वैसे रेटिंग अब इतना कंफर्ट देती है, I L N F S को ट्रिपल ए रेटिंग थी।
हाँ, तो रेटिंग तो हमारे लिए एक स्टार्टिंग पॉइंट होता है, मतलब एक शुरुआत का कि हम स्टार्ट कर रहे हैं कि देखना है कंपनी को, उसके बाद उसका पूरा विश्लेषण किया जाता है कंपनी का, जो नॉर्मल प्रोसेस होता है। उसके बाद ही उसका हमें अप्रूवल मिलता है, वो भी हमारी रिस्क मैनेजमेंट कमेटी है जो अप्रूवल देती है। तो उसके लिए बहुत उसकी छानबीन होती है कंपनी के बारे में, उसके बाद उसको हम किसी भी पोर्टफोलियो में ले सकते हैं। तो ये हमारा जो प्रोसेस है, जो पिछले हमारा 12 साल से हमारा जॉइंट वेंचर है, अभी स्टार्ट हुआ था 2007 में, अभी उसको बारह साल, बारहवां साल चल रहा है ये। तब से हमने ये पॉलिसी हमारी चल रही है। हमें नुकसान भी हुआ है बीच में, because बीच में जब लोग क्रेडिट फंड में पैसा दे देते हमें कम मिलता था, बट अभी हमें फ़ायदा भी ये भी हुआ है कि हमारे जो निवेशक हैं वो सुरक्षित हैं। हमें सबसे ज़्यादा वही अच्छा लगता है और हमें कोई, हमें अपने आप फंड हाउस को कोई प्रॉब्लम नहीं हुई है अपने निवेशकों को ये बोलने में कि हमारे फंड्स में कोई लॉस नहीं हुआ है।
डेट साइड में आपने अपने फंड हाउस के बारे में आप बताया कि जहाँ पे रिस्क ज़्यादा होता है आप उससे बचते हैं, लेकिन ओवरऑल अगर इंडस्ट्री की बात करें तो एक निवेशक के मन में ये रहता था कि डेट में पैसा लगाया मतलब हमारा वो पैसा सेफ रहेगा, सुरक्षित रहेगा। अब ये उसका भरोसा जो है हिल रहा है, तो इंडस्ट्री के हिसाब से आप क्या कहना चाहेंगे इस पे?
<clears throat> आ, मुझे लगता है कि इंडस्ट्री में लोग थोड़ा सा अग्रेसिव हो गए थे ज़्यादा क्रेडिट लेने की वजह से। ऑल्सो थोड़ा पुश भी आ रहा था ज़्यादा रिटर्न देने का, जो आप कॉम्पिटिटिव नेचर होता है मार्केट का। I think after ये सब होने के बाद जो ये क्रेडिट प्रॉब्लम हुई है मार्केट में, I think investor, एक तो निवेशक थोड़ा सतर्क हो जाएगा। आ, मैं निवेशकों को ये भी बोलूँगा कि आप जो भी जहाँ पर भी इन्वेस्ट कर रहे हैं आप उसका पोर्टफोलियो ज़रूर चेक करें। आप एडवाइज़र के थ्रू कर रहे हैं तो उनसे बोलें कि वो पोर्टफोलियो चेक करें कि उसमें आपके लोअर रेटेड पेपर कितने हैं, और उसको पूरा छानबीन करना ज़रूरी है। आ, ये फिक्स्ड डिपॉजिट तो है नहीं कि ये बैंक है और आरबीआई पीछे खड़ा है तो आप फिक्स्ड डिपॉजिट आपका थोड़ा सेफ रहता है। आ, पर इसमें यह है कि आपको सतर्क रहना पड़ेगा जहाँ पर इन्वेस्ट कर रहे हैं। तो इंडस्ट्री में बहुत सारे केस हो गए हैं अभी। I think industry वाले भी थोड़े से अभी केयरफुल होके चलेंगे, थोड़े सतर्क होके चलेंगे, और इन्वेस्टर को, निवेशक को सबसे ज़्यादा सतर्क रहना है जहाँ पर भी इन्वेस्ट कर रहे हैं। जो प्रॉब्लम हुई इंडस्ट्री में, इसका ये मतलब नहीं है कि पूरे डेट फंड या डेट मार्केट में ये प्रॉब्लम है। थोड़े फंड हिट हुए हैं, काफ़ी बड़े बड़े फंड हाउसेज मैंने देखा है कि वो बच गए हैं, वो भी बचे हैं हमारी तरह। तो ऐसा नहीं है कि सब फंड हाउसेज की प्रॉब्लम है। दो तीन बड़े बड़े फंड हाउसेज ने ज़्यादा रिस्क लिया था, उनको ज़्यादा प्रॉब्लम शुरू हो गया।
बट काफ़ी फंड हाउसेज बड़े बड़े हैं, वो भी बच के निकल गए हैं। और आई थिंक इससे निवेशकों को भी ऑप्शन रहेगा कि कहाँ पर इन्वेस्ट करना है, बट आगे जाके निवेशक को थोड़ा तो सतर्क रहना पड़ेगा, पोर्टफोलियो क्वालिटी देखना पड़ेगा बिफोर इन्वेस्टिंग।
एक बात की अगर एक निवेशक जिसका पैसा ऐसी स्कीम में लगा हुआ है जिसकी एनएवी एकदम से घट गई, उसको क्या करना चाहिए? वो घबरा रहा होगा, सोच रहा होगा कि अपना बचा हुआ पैसा भी निकाल लें क्या? अगर वो ऐसा करता है तो क्या भविष्य में उस फंड में अगर वो पैसा वापस आने की गुंजाइश हो तो शायद उससे वो हाथ धो बैठेगा, या दूसरे ऐसी कैटेगरी के इन्वेस्टर हो सकते हैं, निवेशक हो सकते हैं जो सोच रहे हो कि किसी फंड की एनएवी अचानक से गिर गई है, क्या उसमें कोई हमारे लिए मौका है, अवसर है, लालच आ रहा होगा उसे। दोनों तरह के निवेशक के लिए आप क्या कहेंगे?
तो इसमें थोड़ा कहना मुश्किल है बिकॉज जब डिफ़ॉल्ट होता है तो आपको पता नहीं चलता आपको कितना पैसा वापस आएगा और कब आएगा। तो ये दो प्रश्न हैं जो कि बहुत मुश्किल है बताना कि कैसे कब आएगा पैसा। तो अगर किसी निवेशक को डर लग रहा है कि मेरे जो गया वो गया, अभी मैं निकल जाता हूँ और मैं किसी अच्छे फंड में डालता हूँ, तो उसको पूरा डिसीजन लेना चाहिए। और किसी को आई थिंक ग्रीडीनेस में कभी ऐसे फंड में घुसना नहीं चाहिए कि मुझे आगे चल के ज़्यादा पैसा मिलेगा, बिकॉज जैसे इंडिया में माहौल है बैंकरप्ट बैंक्रप्सी लॉ वगैरह का, तो इसमें बहुत समय लगता है पैसा आने का। जैसे हमने बैंकिंग सिस्टम में भी देखा, सालों साल लग जाते हैं पैसा आने में। अभी एन शुरू हुआ है तो शायद थोड़ा जल, जल्दी भी हो जाएगा, बट अभी भी एक दो केस जो बीच में सेटलमेंट भी हुआ था उनका अभी तक फाइनल सेटलमेंट नहीं हुआ है। तो थोड़ा समय लगेगा, काफ़ी समय भी लग सकता है। तो इसमें आप फिर अब इंतज़ार करके तो रह जाओगे कि कब पैसा मेरा वापस आएगा। तो इससे अच्छा है कि आप अपना, अगर मैं तो यही कहता हूँ कि अगर आपको रिटर्न चाहिए तो आप इक्विटी में डालिए, बट आपको अगर सिर्फ एक सहारा चाहिए आपके पोर्टफोलियो को कि भाई आप एक पोर्टफोलियो आपको एक फंड आपको नॉर्मल रिटर्न देता रहे एफडी जैसा या फिर बैंकिंग और विद सुरक्षा के साथ सेफ्टी, तो आपको फिर डेट फंड में डालना चाहिए, बट अच्छे डेट फंड में, अच्छे क्वालिटी डेट फंड में।
Krishna Sanghavi, Avnish Jain, आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया और एक बार फिर से बधाई, शुभकामनाएं कि आपके फंड हाउस ने हमारे निवेश मंथन म्यूचुअल फंड सम्मान में बहुत अच्छा प्रदर्शन किया। धन्यवाद।
धन्यवाद।